दुनिया में ऐसा व्यक्ति नी होगा जिसने इस प्रेपम के रेपैंड कि हो एक व्यक्ति हमें से ब्रॉप उच्पर को ह्यो varis सब्सक्राइब कहों Resistance के लिए धियुर्व स्वाइब क Kings करता हैं। लेकिन बाहर लिकविड आता नहीं है यह फिर कोई लोशन भी नहीं आता तब हम इरिटे हो जाते हैं और कुछ-कुछ पंस तो आसानी से खुल जाते हैं ता कि हम देख सके कि अंदर कुछ प्रॉब्लम है नॉर्मली हम देखते हैं पट कुछ स्प्रेइश मशिन से सील की होगा होता है जो खुलते भी नहीं है फिर हम क्या करते हैं हम परशान होकर उनको दस्बिन में पेक देते हैं और उसके वज़े से उसके अंदर जो भी लिक्विड बचा हुआ होता है वो एन्वार्मेंट को डामेज करता है कोई एनिमल होता है को जानवर होता है विचारा वो उसको डातों के नीचे दबा कर रहे है तो बिल्कुल सोलीशन है आज की वीडियो में हम वही देखने वाले है और बड़ी इंपोर्टेंट वीडियो है हम इसका मेकैनिजम भी देखेंगे और इसको कैसे इजली हम ठीक कर सकते है और यूस कर सक वो भी आज की वीडियो में देखेंगे वीडियो बड़ी इंपोर्टेंट है चलिए स्टार्ट करते है जैसे के आप इस इमेज में देख पा रहे हो एक से लेके 18 पॉइंट्स आपको दिख रहे है जो पॉइंट्स इस नोजल में यूज होना यले पार्ट्स के बारे में थे जाये तो आप इसको पास करके अच्छा से लेक सकते हो इस इमेज को दिखाने का मेरा एक ही इंटेंशन है ताकि हम इसके पैसिक मिकधंशम को समझे जितने पी नोजल्स होते हैоды इसी मिकधं में के साथ काम करते है और इस प्रे को आपने कारडन में देखा होगा है इस स दिने के दूसरों का भी फायदा करवा सकते हैं अब इसके काम करने की वज़या इसके अंदर जो लगे पार्ट्स है यह खराब होने के वज़याद से भी हो सकता है वाठंग इसके अंदर के उपर कोकस नहीं करने वाले यह video जो है हम इसके simple solution के बारे में देखने वाले हैं parts कराब होते हैं तो हम उसको change करके भी इसको tick कर सकते हैं but आज हम वो नहीं देखने वाले हैं हम देखने वाले हैं इसका simple solution तो जितने भी walls है आपको image में दिख रहे हैं numbers में JP wall, ball wall, intake wall तो उस पर आप एक बार नजर फिर लीजे इन walls का ही use करके हम इसका आज solution निकालने वाले हैं तो चले देखते इसका solution अब spray की nozles कितने type के होते हैं वो हम यहाँ देख लेते हैं one by one अब हम जितने भी sprays यहाँ देखने वाले हैं उन में से maximum I mean 90% nozles में sprays में यह trick काम करेगी और आपका काम हो जाएगा तो एक के बाद एक देख लेते हैं तो सबसे पहला जो sprayer type होता है यह है mist sprayer डिसको हम बोलते हैं यह perfumes में, dios में use होता है इस तरह के nozles इसमें भी यह काम कर जाएगा trick दूसरा यह है sprayer pumps जो मैं आपको डिखा रहा हूँ इसमें मुझे डाउट है क्योंकि यह मैंने अभी तक try नहीं किया लेकि मुझे लगता है आप try करके देख सकते हो इसको यह इसमें भी काम कर सकता है अगर मैं future में कभी use करता हूँ यह nozzle spray और इसमें अगर work करता है कुछ होता है तो मैं share करूँगा आपके साथ तो आगे चलते है तो चलिए इस trick का हम practical execution देख लेते हैं जिसकी मदद से हम इसके टारेक वाल्स पे जो हमने पहले देखे थे उसके उपर इसका impact पड़ेगा इस mechanical trick का इसको कैसे execute करना है हम practically देखने वाले अभी तो इसको इसतर से पानी से भरेंगे अगर इस तरह में करने हो तो इस venture चाहिए इसमें भर देन लिया वह गया है इस तरह मैं भर गया में चलत अब देखेंगे चड़ना शुरू हो गया है यह तक पानी आगे फिर से मारेंगे और इस तरह से उंगली रख देंगे वैक्यूम क्रेट होगा हमारा पम शुरू हो जाएगा हो गया शुरू दिख रहे होगी आपको दाट नली भी हमारे देखिए पूरी तरह से भरी हुई है यह टेक्निक जो है यह देखिए पानी आ रहा है अच्छे से सिंबल है करना क्या है तो यहां पर जो जो एर होती है न एर नहीं होनी चाहिए यहां पर वैक्यूम क्रेट नहीं वैक्यूम क्रेट करना है हमें ती भी एर इसमें एर नहीं चाहिए अगर ना हो तो क्या करेंगे हम इसको निकाल लेंगे इसमें पाने डाल देंगे जैसे हम तो यहां उंगली लगाएंगे इस तरह से उंगली लगाके वाक्यूं क्रेड हो जाएगा पानी शुरू हो जाएगा आपका कुछ इस तरह से अभी किछना शुरू कर दिया इस अब यही सेम ट्रिक एंड टेकनिक हम इस modern बॉटल में भी यूज कर सकते हैं इसका जो नोजल है कुछ modern type का है बट mechanism यही apply करेंगे हम और इसी ट्रिक का इस्तेमाल करके इस तरह से finger touch करके हम इसको भी यूज में ला सकते है और इसके अंदर का यह liquid comb utilize कर सकते है इस तरह सब में finger touch करना है और यह जो white type के nozzle साते थे पहले बुरानी bottles में ऐसे भी आपने देखे होंगे तो इस कर दो